चलें। फिलहाल मेरे साथ वह व्यक्ति मौजूद हैं जिनकी वजह से सोशल मीडिया पे ये बवाल उठा कि रोडवेज की जो मांग थी सबसे पहले आपने उठाई। और मैं आपको बता दूं कि नाम इनका दिलीप त्रिपाठी है, लेकिन उरुआ के जितने भी स्थानीय निवासी लोग हैं प्यार से बजरंग भैया कहते हैं। तो भैया स्वागत है आपका पहली बार Inside Bharat TV पर, और बहुत धन्यवाद कि ये इतना इतनी बड़ी समस्या आपने उठाया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। विकास बाबू, आपको सबसे पहले हम धन्यवाद देना चाहेंगे कि आपको हर खबर पे, हर चीज़ों पर आपकी पैनी नज़र रहती है, चाहे हमारे एरिए का हुआ या पूरे प्रदेश का हुआ। तो बहुत अच्छा लगता है कि आप इस चीज़ों पर नज़र रखते हैं। और हम लोग आम जनता है, हम लोग राजनीतिक पृष्ठभूमि कहीं नहीं है, और आपको साधुवाद है कि आप इस मुद्दे को उठा रहे हैं, बहुत अच्छा है।
सवाल मेरा यह है कि मैं जहाँ तक आपको जानता हूँ, चूँकि आपके गांव घर का हूँ तो आपको बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, हम लोग का परिचय मैं जब से जन्म लिया हूँ लगभग तब से है, जब से होश संभाला हूँ।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
मुझे लगता है बीसों साल से आप कभी जीप में बैठे नहीं होंगे, कमांडर जीप सवारी गाड़ी।
हाँ, लगभग ईश्वर की कृपा से
तो आपको क्यों मतलब ये
नहीं। देखिए, होता क्या है ना कि एक बार बाबा रामदेव का हमने इंटरव्यू देखा था, तो उन्होंने कहा था कि अगर आपको गंदगी ख़त्म करना है तो कीचड़ में उतरना पड़ेगा, राजनीति अपने जगह है। तो मुझे लगा कि जब ये लोग नहीं बोल रहे हैं, चाहे सपा के नेता हुए, भाजपा के नेता हुए, कांग्रेस, ये लोग सामाजिक मुद्दों से कोई मतलब नहीं है उन लोगों का। और जब मैं किसी भी चीज़ को फेसबुक पे, खास करके फेसबुक पे ही डालता हूँ, तो जब उसका सौ शेयर, अस्सी शेयर, नब्बे शेयर होता है, तो मुझे लगता है कि ये आम जनता की आवाज़ है। और कहीं ना कहीं जनता को तकलीफ है, लेकिन वो किससे बयां करे अपने दर्द। तो एक सोशल मीडिया बहुत अच्छा माध्यम मैं मानता हूँ कि अपनी बातों को रखने का, समाज से जुड़ने का, हर चीज़ों के लिए बहुत अच्छा माध्यम है और बेबाकी से आप अपनी बात रख सकते हैं। तो आ, कई लोगों ने आके मुझसे कहा, जैसे कि मुझे तो पता भी नहीं था कि उरुआ से कितना किराया लगता है, लेकिन कई लोग आके कहते हैं बाबू हमारे वहाँ डॉक्टर साहब बैठते हैं, वो लोग आके कहते हैं गोला वोला साइड के पेशेंट की बाबू सौ रुपया तो भाड़वे लग जाता है। तो एक मन में टीस ज़रूर होती है कि सत्रह किलोमीटर की दूरी और पचास रुपया भाड़ा, रोड एक नंबर है, जाने में आपको मुश्किल से पंद्रह मिनट लगेंगे, एक बैटरी वाली गाड़ी भी बीस मिनट में आपको पहुंचा देगी, लेकिन इतना भाड़ा क्यों?
हाँ, हाँ।
तो जब मैंने देखा कि कोई इस पर आवाज़ नहीं उठा रहा है, तो मुझे लगा कि चलो सोशल मीडिया पर डालते हैं। और माननीय विधायक राजेश तिवारी जी को बहुत बहुत धन्यवाद है कि उन्होंने मेरे पास फ़ोन किया और उन्होंने कहा कि इस चीज़ को मैं उठाऊंगा, बस आप मंत्री पद का विस्तार हो जाने दीजिए, विभागों का बंटवारा होना हो जाने दीजिए, उसके बाद मैं कराता हूँ।
भैया अब ये तो मान लीजिए एक मुद्दा है जिस पे आपने सवाल उठाया और हम लोग भी काफ़ी तुरंत जैसे आपका पोस्ट देखा मैं सक्रिय हो गया, सुबह सुबह सो के उठा, कल ही आपने पोस्ट डाला था और आज मैं गोरखपुर में था, मैंने अखिलेश से कहा सुबह चलेंगे उरुआ हम लोग।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी, कल डाला जी बिल्कुल
अच्छा, एक और समस्या पे आपने कुछ दिन पहले पोस्ट डाला था और चुनाव का समय चल रहा था, मैंने आपसे कहा था कि भैया वो मुद्दा मैं उठाऊंगा और देखिए आज आपसे मुलाकात हो गई। सामने आपके जस्ट दुकान के सामने एक शौचालय है, उस पर भी आपने डाला था कि एक बढ़िया शौचालय तैयार है, लेकिन फिर भी चल नहीं पा रहा है, आसपास के लोगों को बहुत समस्या होती है।
सर, बिल्कुल बिल्कुल जी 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 बिल्कुल। नहीं, उस मुद्दे पे तो हमारी जुगनू भैया से जो वो ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि हैं।
ब्लॉक प्रमुख हैं, प्रतिनिधि हैं।
हाँ तो उनसे हमारी बात हुई। तो उनके जो एक हैं संतोष भारती जी, वो आके इसका पूरा नपैया जुखैया कराया उन्होंने और नए सिरे से उसको बनाने का प्रस्ताव दिया। चूँकि चुनाव अभी जल्द ही खत्म हुआ है तो मुझे लगता है वो बहुत जल्द शुरू होगा। उसके लिए जुगनू भैया को बहुत बहुत धन्यवाद है कि उन्होंने बात को गंभीरता से लिया। बस ये इंतजार रहेगा इस बात का कि कब तक वो शुरू हो। लेकिन यहाँ के निष्ठुर आम पार्टी, कोई भी पार्टी हुई, मुझे ये बुरा लगता है कि फेसबुकिया सारे हैं, सेल्फी खिंचाने के लिए सबके पास समय है, चाहे सपा के हुए, सपा को बस अखिलेश भैया चाहिए, उनको राजनीतिक सिर्फ ये चाहिए कि अखिलेश भैया दिखते हैं उनको, उनको ये नहीं है कि सड़क पर उतरे, जो सामान्य आम आदमी की दिक्कत है उसको आवाज़ उठाया जाए। भाजपा के नेताओं को, भाई किसी को बुरा लगे तो अलग बात है, मुझे लगता है भाजपा के नेताओं को सिर्फ सेल्फी के अलावा कुछ नहीं दिखता। वो लखनऊ से और दिल्ली से लगाते यहाँ तक के नेताओं के साथ सिर्फ हाँ फला मंत्री के साथ, लेकिन किसी को ही नहीं है।
माननीय फला मंत्री जी के साथ तो फला मंत्री जी के साथ।
हमारे यहाँ चूँकि अब शौचालय चूँकि हमारे यहाँ सामने पड़ता है, कई संभ्रांत परिवार की महिलाएं आती हैं, वो कहती हैं भैया अपने घर हमको अंदर जाने दीजिए, तो मैं देता हूँ, अंदर जगह देता हूँ। लेकिन अब हमने एक नियम बना लिया है, हमारे घर का दुकान पे कोई आता है, अगर कोई महिला आ गई संभ्रांत परिवार की, अगर वो कहती कि यहाँ बंद है कहीं जगह दीजिए, तो मैं सीधे कहता हूँ कि उरुआ के प्रधान है संतोष ठठेर, उनके घर पहुँचिए, और बिलासपुर के प्रधान है ब्रजेश सिंह, उनके घर पहुँचिए। उन लोगों के घर के सामने जाकर कहिए कि हमको बाथरूम जाना है, हम कहाँ जाएँ। जब आप लोग प्रतिनिधि हैं, आप लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे तो आम जनमानस आपके दरवाजे पर पहुंच के ही जब तक सवालों का जवाब नहीं करेगा तो आप लोगों की नींद नहीं खुलेगी। तंदा तभी टूटेगी जब आम जनता जागरूक होगी, निश्चित तौर पे।
और मैं बहुत बधाई देना चाहता हूँ, धन्यवाद। बधाई तो छोड़ दीजिए, वो तो काम पूरा होगा तो हम लोग आपस में मिठाई खा के बधाई ले लेंगे एक दूसरे से।
बिल्कुल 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 जी
लेकिन बहुत धन्यवाद भैया कि आप कंप्लीटली, मैं जितना आपको जानता हूँ कि एक मिनट का भी समय आप अपने व्यवसाय के अलावा कहीं नहीं देते हैं, बावजूद उसके आप जब रोड पे आते जाते हैं इस तरह की समस्याओं को देखते हैं, उठाते हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
बिल्कुल बिल्कुल जी, बहुत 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 धन्यवाद विकास जी।
और
आप आपको साधुवाद एक बार पुनः मैं दे रहा हूं कि आपने छोटे से छोटे मुद्दे को अपने माध्यम से आम जनता के बीच पहुंचाने का कार्य किया। बहुत बहुत धन्यवाद।
एक बार फिर से बहुत बधाई और मैं उम्मीद करूंगा कि आगे भी आप इस तरह के जो भी छोटे मोटे मुद्दे हैं।
बिल्कुल, मैं मैं आम आम जनहित के मुद्दे पर,
और एक चीज़ एक चीज़ और मैं कम्प्लीमेंट वीडियो में ही देना चाहता हूँ, आप लिखते बहुत शानदार हैं फेसबुक पे।
चलिए ईश्वर की कृपा से आप लोगों का साथ है तो लिखा जाता है, माँ सरस्वती की कृपा है। बिल्कुल।
बाकी विधायक जी, आप आपके कार्यवाही का इंतजार रहेगा। नए नए आप विधायक हुए हैं, मतलब पूर्व में भी विधायक रहे हैं, मंत्री भी रह चुके हैं, और चूँकि चिल्लू पार का यह सबसे पश्चिमी छोर है तो इग्नोर ना कीजिएगा, ये समस्या बहुत गंभीर समस्या है और उम्मीद है कि आप इस पे संज्ञान लेंगे। बाकी कैमरे के उस पार से मेरा सहयोग कर रहे हैं अखिलेश, मैं विकास गोस्वामी और आप Inside Bharat TV देख रहे हैं। धन्यवाद।